सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 26 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में राज्यसभा में सदन के नेता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा जयप्रकाश नड्डा को। और आप जानते हो जयप्रकाश नड्डा ये वर्तमान में हमारे हेल्थ मिनिस्टर है, स्वास्थ्य मंत्रालय इन्हीं के पास है और ये बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। और अभी इन्होंने ही राज्यसभा में सदन के नेता के रूप में शपथ ली है। किनका स्थान लिया? पीयूष गोयल का। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष जो है मल्लिकार्जुन खड़गे, वे राज्यसभा में विपक्ष के नेता बने हैं। जेपी नड्डा की बात करें तो गुजरात से राज्यसभा सांसद है, हेल्थ मिनिस्टर अभी ये बने, मैंने आपको बता ही दिया। इसके अलावा केमिकल और फर्टिलाइजर मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, तो इनका नाम याद रखना। देखो राज्यसभा की बात करें, इसे राज्यों की परिषद के रूप में भी जाना जाता है, ये हमारे ऊपरी सदन या अपर हाउस है। और अगर हम बात करें कि राज्यसभा के अभी सभापति कौन है, तो जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो कौन है? जगदीप धनखड़ है। और उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह है। सदन के नेता हमने देखा ये जयप्रकाश नड्डा बन गए। और सदन का उपनेता किसे बनाया गया? निर्मला सीतारमन को। और विपक्ष के नेता कौन बने? मल्लिकार्जुन खड़गे। ये सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए। देखो राज्यसभा में मैक्सिमम सीटें कितनी होती है? 250। वर्तमान में कितनी भरी हुई है? 245, जिसमें से 233 निर्वाचित है और 12 जो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं, तो इसे मिलाकर के 245 हो गई है। और राज्यसभा सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो कार्यकाल होता है 6 साल का, और हर 2 साल में एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त होते जाते हैं। ये मैंने आपको कार्यकाल राज्यसभा के सदस्यों का बताया है, राज्यसभा का नहीं, क्योंकि हम इसे भंग नहीं कर सकते, ये इसे भंग नहीं किया जा सकता, इसीलिए इसको स्थायी सदन भी कहते हैं। और अगर पूछे कि राज्यसभा सदस्य बनने के लिए जो मिनिमम आयु है वो कितनी होनी चाहिए? 30 साल होनी चाहिए। अब आप लोग बताएंगे लोकसभा सदस्य बनने की जो मिनिमम आयु है वो कितनी होनी चाहिए। और हमारे संविधान में अगर बात करें तो किस अनुच्छेद में राज्यसभा का वर्णन है, तो ऐसे याद करवाया था मैंने आपको, सरला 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 संसद के बारे में आर्टिकल 79, र से राज्यसभा के बारे में आर्टिकल 80 और ल से लोकसभा के बारे में आर्टिकल 81। अभी आपको याद होगा 18वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन बने थे? भर्तृहरि महताब बने थे, तो उनका नाम भी याद रखना और ये पॉइंट्स भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में चांद के अंधेरे हिस्से से मिट्टी लाने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा चाइना। आपको याद हो तो हम लोगों ने पढ़ा था कि चाइना ने चांग ई सिक्स मिशन को लॉन्च किया था। किसके लिए? चांद के सुदूर हिस्से से, यानी कि उसका जो अंधेरा वाला हिस्सा है, भाई चांद का एक हिस्सा हमें दिखाई देता है, उसके पीछे वाला जो अंधेरा वाला हिस्सा है जिसको हम नहीं देख पाते हैं, उसकी ये बात कर रहा है। तो अभी चाइना वहां से मिट्टी के सैंपल लेकर के, जो उसका ये मिशन गया था चांग ई सिक्स इसको नाम दिया गया था, वहां से ये सैंपल लेकर के सकुशल वापस पृथ्वी पर लौट आया है।
और ऐसा करने वाला चाइना पहला देश बन गया है, इसीलिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि उसका जो वो वाला हिस्सा है जो हमें दिखाई नहीं देता, तो हमें उस हिस्से की बहुत कम जानकारी है। तो वहां से सैंपल आए हैं तो उस पर रिसर्च होगी और हमारे लिए नई नई जानकारियां सामने आएगी पूरी दुनिया के लिए। वैसे चाइना का लक्ष्य क्या है? चाइना ने बताया कि वो 2030 तक इंसान पर भेजेगा और चांद के साउथ पोल पर एक रिसर्च बेस भी बनाएगा। आपको बताएं, चांद के साउथ पोल पर पहुंचने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना था? तो वो भारत बना था। वैसे भारत चांद पर जाने वाला चौथा देश है, लेकिन साउथ पोल पर जाने वाला पहला देश है। वैसे चांद पर अभी पांचवा देश भी पहुंच चुका है, कौन? जापान। चलो अभी हम चाइना की बात करते हैं तो मैं आपको चाइना ले चलता हूँ। ये रहा मैप में चाइना। तो चाइना की कैपिटल होती है बीजिंग, और बीजिंग में ही आपको शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा। करेंसी है रेनमिनबी और प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। हमने बात की थी यहाँ का एक शहर है शंघाई, वो किस नदी के किनारे स्थित है? यांगतीसी नदी। और यांगतीसी नदी एशिया की सबसे लंबी नदी है। और चीन का शोक किस नदी को कहते हैं? हुआंगहो नदी को। आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो कण डिटेक्टर ये चीन बनाएगा, इसका नाम है ट्राइडेंट। और दुनिया का पहला मीथेन संचालित रॉकेट भी लॉन्च किया था चाइना ने, उसका नाम जूके टू है। अभी हमने पढ़ा था सोलर एटमॉस्फेरिक रोटेशन के नए पैटर्न का पता करने के लिए चाइना ने सी है मिशन को लॉन्च किया था। और अभी जो हमने पढ़ा ना वो चांग ई सिक्स मिशन है, जो कि चंद्रमा के सुदूर हिस्से से सैंपल लेकर के सकुशल पृथ्वी पर लौटा है। इसके अलावा इसके अलावा चाइना ने कहा कि वो 2026 तक चांग ई सेवन मिशन को भी लॉन्च करेगा। और अभी ये न्यूज में था, क्यों? क्योंकि चांग ई सेवन मिशन में अभी हाइपर स्पेक्ट्रल कैमरा बनाने के लिए दो देश इसमें शामिल हुए हैं। कौन कौन से हैं वो दो देश? एक तो इजिप्ट है और एक बहरीन है। और अभी हमने पढ़ा था बिल्कुल लेटेस्ट कि चाइना और फ्रांस मिलकर के तारों के सबसे दूर के विस्फोट का अध्ययन करने के लिए एक सैटेलाइट लॉन्च कर रहे हैं और उस सैटेलाइट का नाम है space variable objects monitor satellite. अभी इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया? लॉन्ग मार्च टू सी रॉकेट से। तो ये सारे संबंधित चाइना से संबंधित ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज कराए, ये सारे लेटेस्ट Current Affairs के पॉइंट्स हैं, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस भारतीय शहर को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का टैग मिला है? तो आंसर होगा श्रीनगर। तो अभी जम्मू कश्मीर के श्रीनगर को वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल से वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी का टैग मिला है। ये टैग हथकरघा और हस्तशिल्प क्षेत्र को बढ़ावा देगा, जिससे जम्मू और कश्मीर क्षेत्र में पर्यटन और बुनियादी ढांचे के विकास का लाभ होगा। ये श्रीनगर के कारीगरों के लिए एक नए बाजार और अवसर को खोलेगा। श्रीनगर से मैं आपको बता दूं, इससे पहले भी श्रीनगर को 2021 में यूनेस्को क्रिएटिव सिटी के रूप में मान्यता दी गई थी। श्रीनगर की कुछ प्रमुख शिल्प कलाएं हैं, जैसे कि पेपर माशी शिल्प कला, नमदा शिल्प कला, पश्मीना शॉल, कालीन, अखरोट की लकड़ी की नक्काशियाँ, ये सब यहाँ पे बड़ी फ़ेमस है। अच्छा वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल ने इसको ये टैग दिया है, उसकी बात करें तो ये वैश्विक शिल्प कौशल और पारंपरिक शिल्प के संरक्षण, उसके प्रचार और उन्नति के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन है, जिसकी स्थापना होती है 1964 में। आपको याद होगा, अभी हमने पढ़ा था इसी तरह का एक प्रश्न है कि यूनेस्को ने अभी किस शहर को भारत की पहली साहित्य के शहर के रूप में मान्यता दी थी, सिटी ऑफ़ लिटरेचर, कौन सा शहर बन गया है और ये खिताब पाने वाला वो भारत का पहला शहर है? तो आंसर होगा केरल का कोझिकोड। ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा, इसको ज़रूर याद रखना है आपको। अगला प्रश्न बढ़ते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि एनटीए परीक्षाओं में पारदर्शिता लाने के लिए किसकी अध्यक्षता में सात सदस्यीय हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया? तो आंसर होगा के राधाकृष्णन। एनटीए मतलब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, मतलब ये भारत में जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग के, मेडिकल के, मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं, उनमें एंट्रेंस के लिए जो एग्जाम होते हैं उसे ये कंडक्ट करने का काम करती है। जैसे कि आईआईटी जेईई का एग्जाम करवाएगी, यूजीसी नीट वगैरह करवाएगी, तो उसके लिए ये रेस्पॉन्सिबल है ये एजेंसी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। और अभी आप लोग देख भी रहे होंगे, सुन भी रहे होंगे, इन एग्जाम्स में पेपर लीक के मामले सामने आ रहे हैं, इनमें भी धांधली हो रही है। और अभी शिक्षा मंत्रालय ने एनटीए परीक्षाओं में ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए, पारदर्शिता लाने के लिए भी सात मेंबर की हाई लेवल कमेटी का गठन किया है। किसकी अध्यक्षता में, यही प्रश्न है। तो आंसर होगा के राधाकृष्णन। और ये कौन है? इसरो के पूर्व अध्यक्ष हैं। अच्छा, एनटीए से संबंधित एक और प्रश्न मैं आपको यहीं पे करा रहा हूं, अलग से प्रश्न नहीं करा रहा हूं, ध्यान से सुनना। अभी एनटीए के अतिरिक्त महानिदेशक बनाए गए हैं, उनका नाम प्रदीप कुमार खरोला है। और इन्होंने किनका स्थान लिया? सुबोध कुमार सिंह का। क्योंकि जब अभी पेपर लीक वगैरह के मामले सामने आए तो कारण से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो अब उनकी जगह अतिरिक्त महानिदेशक यानी कि एडिशनल डायरेक्टर जनरल बनाए प्रदीप कुमार खरोला इनका नाम है। तो एनटीए की स्थापना 2017 में होती है और स्थापना होती है भारतीय संस्था पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत, यानी कि under Indian societies regulation act 1860 के तहत। अच्छा, ऑप्शन में अगर आप देखते हैं तो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का नाम है। अभी इनका नाम न्यूज में क्यों था? क्योंकि एक देश एक चुनाव के लिए एक समिति गठित की गई थी इन्हीं की अध्यक्षता में। इन्होंने अभी रिपोर्ट भी सौंप दी है हमारी वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को। और गीता मित्तल की बात करें तो मणिपुर में राहत और पुनर्वास कार्यों की निगरानी के लिए समिति का अध्यक्ष इनको बनाया गया था। और के विजय राघवन डीआरडीओ की समीक्षा के लिए इनकी अध्यक्षता में एक हाई पावर कमेटी बनाई गई थी। तो ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में विश्व नाविक दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 25 जून को। तो हर साल 25 जून को डे ऑफ सी फेयरर यानी कि विश्व नाविक दिवस के रूप में मनाया जाता है। मनाने का उद्देश्य वैश्विक व्यापार और अर्थव्यवस्था में नाविकों के द्वारा किए गए उनके योगदान को सम्मान देने के लिए ये दिन मनाया जाता है। कौन मनाता है? अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मुख्यालय लंदन यूके में है। स्थापना होती है 1958 में। इसी तरह से आपको याद होगा एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी होता है जो सितंबर के लास्ट थर्सडे को होता है, और एक नेशनल मैरीटाइम हम मनाते हैं, नेशनल मैरीटाइम डे 5 अप्रैल को मनाते हैं। चलो डे वाला प्रश्न है, जून के सारे इंपॉर्टेंट डेज को एक बार रिवाइज करते हैं। तो देखो, 1 जून को विश्व दूध दिवस मनाया, 2 जून को तेलंगाना का स्थापना दिवस, 3 जून को विश्व साइकिल दिवस, 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस और 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 8 जून को विश्व महासागर दिवस, 8 जून को वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, 9 जून को अंतर्राष्ट्रीय अभिलेखागार दिवस, 9 जून को ही विश्व प्रत्यायन दिवस, 11 जून को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, 12 जून को बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस, 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस, 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस, 15 जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार दिवस, 15 जून को वर्ल्ड विंड डे, 16 जून को अंतर्राष्ट्रीय परिवार परीक्षण दिवस, 17 जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस, 19 जून को विश्व सिकल सेल एनीमिया दिवस, 20 जून को अभी वर्ल्ड रेफ्यूजी डे, 21 जून को एक तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, वर्ल्ड म्यूजिक डे और हाइड्रोग्राफी डे मनाया, और अभी 23 जून को संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस मनाया था। तो ये जून के इंपॉर्टेंट डेज हैं, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में fast track immigration trusted traveller programme launch करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट कौन सा है? तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अभी हमारे जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं कौन? अमित शाह। अभी उन्होंने नई दिल्ली में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ये fast track immigration trusted traveller programme को लॉन्च किया है। तो इस प्रोग्राम से जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया है, यानी कि भारत के विदेशी नागरिक हैं और जो भारतीय नागरिक हैं, उनको फायदा होगा। कैसा फायदा? मतलब अब आपको एयरपोर्ट में लाइनों में लगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो चेकिंगों में लाइनों में लगने की ज़रूरत पड़ती है वहाँ आपको नहीं खड़ा होना पड़ेगा। बस आप डायरेक्ट आओ, अपना कार्ड स्कैन करो और आपको सीधी एंट्री मिल जाएगी। तो इससे आपका भी टाइम बचेगा और एयरपोर्ट पे लंबी लंबी लाइनें भी नहीं लगेगी, बशर्ते आपने वो कार्ड बनाया हो। अब आप पूछोगे ये कार्ड कैसे बनेगा या कार्ड कहाँ पे मिलेगा, तो उसी के लिए तो ये fast track immigration trusted traveller programme launch किया है किया है इसी के तहत आपको ये कार्ड मिलेगा। जो भी वो आपसे इंफॉर्मेशन मांगेंगे आप वहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन दीजिए। अगर आपका जो रिकॉर्ड है वो बिल्कुल क्लीन चिट है और उनकी पॉलिसी के अनुसार अगर आप फिट बैठते हो कार्ड के लिए तो आपको वो कार्ड मिल जाएगा। लेकिन वो कार्ड या ये सुविधा किस एयरपोर्ट पर मिलेगी आपको? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ही मिलेगी। तभी तो हमने कहा ये प्रोग्राम लॉन्च करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट कौन सा बन गया है, तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अच्छा, अब सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि हमारे वर्तमान में नागरिक उड्डयन मंत्री, एविएशन मिनिस्टर कौन है? पहले तो ज्योतिरादित्य सिंधिया थे, अभी मोदी कैबिनेट 3.0 में नए मंत्री बन गए हैं। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता दूं, अभी जितने भी नए कैबिनेट मिनिस्टर बनाए गए हैं, सभी मंत्रालयों के जो भी नए नए मंत्री बने हैं, उसको याद करने का एक ट्रिकी वीडियो मैंने बना दिया है और इतना बेहतरीन वो वीडियो है, एक बार देखने मात्र से ही सारे मंत्रालयों के मंत्री आपको याद हो जाएंगे। तो वो वीडियो आप जरूर देख लेना। सिंपल सा सर्च करना यूट्यूब पे crack exam cabinet ministers trick 3.0। अच्छा, इसके अलावा आपको याद हो तो अभी प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा ये किसने शुरू की थी? मध्य प्रदेश ने। और देश का पहला हेलीकॉप्टर ट्रेनिंग सेंटर ये कहाँ पे खुलेगा? खजुराहो, मध्य प्रदेश में। और अगर मैं आपसे पूछूं कि डिजी यात्रा सुविधा प्राप्त करने वाला उत्तर पूर्व का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना? गोपीनाथ बारदोलाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये आपको असम में मिलेगा। और देश का पहला एलिवेटेड टैक्सी वे ये कहाँ पे बनकर तैयार हुआ? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर का कार्यकाल अभी एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर कौन है? तो आंसर होगा तपन कुमार डेका। इंटेलिजेंसी ब्यूरो के डायरेक्टर हैं ये तपन कुमार डेका। और अब इनका कार्यकाल 30 जून को ही समाप्त हो रहा था, पर अभी केंद्र सरकार ने उनका कार्यकाल एक साल के लिए और बढ़ा दिया है। वे 2022 में ही इंटेलिजेंसी ब्यूरो में डायरेक्टर बने थे। बाकी देखो, राकेश रंजन अभी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष बने, Kapil Sibal supreme court bar association के अध्यक्ष बने और श्रीनिवास पल्लिया विप्रो के सीईओ बने थे। तो ध्यान रखना ये भी। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी का सीएमडी अभी किसे बनाया गया? तो आंसर होगा गिरिजा सुब्रमण्यम को। तो अभी सरकार ने गिरिजा सुब्रमण्यम को न्यू इंडिया इंश्योरेंस का सीएमडी नियुक्त किया है। अच्छा, ऑप्शन में देखो एन एस राजा सुब्रमणि अभी इंडियन आर्मी में ये नए वाइस चीफ बने हैं, उप प्रमुख बने हैं। किनका स्थान लिया? उपेंद्र द्विवेदी का, जो कि अभी हमारे नए आर्मी चीफ हैं, या यूं कहूं कि बनने वाले हैं, क्योंकि अभी 30 जून को रिटायर्ड हो जाएंगे मनोज पांडे, तो उनका स्थान लेंगे उपेंद्र द्विवेदी। इस तरह से ये हमारे 30वें नंबर के थल सेना प्रमुख बनेंगे। बाकी इंद्रपाल सिंह बिंद्रा अभी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष बने। और फिलेमोन यांग, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, अभी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेवेंटी नाइन्थ सेशन के अध्यक्ष ये होंगे। ये किस देश से हैं? कैमरून से हैं। अभी जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का सेवेंटी एट्थ नंबर का अठहत्तरवां जो सत्र चल रहा है उसके अध्यक्ष कौन है? डेनिस फ्रांसिस हैं। चलो आप बताओ ये डेनिस फ्रांसिस किस देश से हैं? मैं आपको कई बार बता चुका हूं। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे अभी आंध्र प्रदेश विधानसभा का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अयन्ना पात्रुडू को। अभी हम लोगों ने देखा आंध्र प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए थे और तेलुगु देशम पार्टी ने अपनी सरकार बनाई है। मुख्यमंत्री बने हैं चंद्रबाबू नायडू और अभी आंध्र प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं, टीडीपी के ही हैं, तेलुगु देशम पार्टी के ही हैं ये अयन्ना पात्रुडू। अभी आप लोगों ने देखा होगा उड़ीसा में विधानसभा अध्यक्ष कौन बने थी, सुरमा पाड़ी बनी थी और अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा अध्यक्ष बने थे तेसम पोंगटे। अच्छा, यहाँ पे एक काम करता हूँ, अभी इस छह महीने में, छह सात महीने में जितने भी राज्यों में नए मुख्यमंत्री बने हैं, या तो वहां पे मुख्यमंत्री बदले गए क्योंकि पुराने वालों को गिरफ्तार कर लिया, या किसी राज्य में गठबंधन की सरकार थी, वो गठबंधन टूटा, फिर नया गठबंधन बना अलायंस, तो फिर वहां पे नए मुख्यमंत्री बने गए, जैसे कि हरियाणा में, और कहीं पे चुनाव हुए और फिर नई सरकार आई, नए मुख्यमंत्री बने। तो इस तरह से छह सात महीने के अंदर जितने भी राज्यों में मुख्यमंत्री बने वो मैं आपको रिवाइज कराऊंगा। तो ये लिस्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। देखो, जैसे कि अभी राजस्थान में नए मुख्यमंत्री बने, नई सरकार बन गई यहाँ तो बीजेपी की, तो मुख्यमंत्री कौन हो गए? भजन लाल शर्मा। मध्य प्रदेश में मोहन यादव, छत्तीसगढ़ में विष्णु देव साय, मिजोरम में लाल दुहोमा, तेलंगाना में रेवंत रेड्डी, सिक्किम में प्रेम सिंह तमांग फिर से आ गए, हरियाणा में नायब सैनी, झारखंड में चंपई सोरेन, उड़ीसा में मोहन चरण मांझी और आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू और अरुणाचल प्रदेश में फिर से आ गए पेमा खांडू। तो ये नए मुख्यमंत्रियों की लिस्ट है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में भारत ने किस देश के साथ ई मेडिकल सेवा शुरू की है, तो आंसर होगा बांग्लादेश। देखो, अभी बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, वो भारत की यात्रा पर आई और यहाँ पर जो शेख हसीना है और भारत के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उन दोनों के बीच में कई समझौते हुए। इनमें से एक है ये ई मेडिकल वीजा। तो बांग्लादेश से भारत में इलाज करवाने आने वाले लोगों के लिए ये ई मेडिकल वीजा सुविधा शुरू की गई है। तो अगर किसी के पास ये जो ई मेडिकल वीजा होगा तो उन्हें फटाफट से एंट्री मिल जाएगी भारत में, ये इसका फायदा होगा। इसके अलावा भी और कई समझौते हुए, जैसे कि ग्रीन पार्टनरशिप प्रोग्राम भी शुरू किया गया दोनों देशों के बीच में ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए, और बांग्लादेश में भारत के लोगों के लिए एक नई एम्बेसी यानी कि उच्चायोग भी खोले जाएगा, कहाँ पे? रंगपुर में। इसके अलावा स्पेस टेक्नोलॉजी पे, ब्लू इकोनॉमी पे, डिजिटल पार्टनरशिप जैसे क्षेत्रों पर भी समझौते हुए हैं दोनों देशों के बीच में। अब बांग्लादेश की बात है तो ये रहा मैप में बांग्लादेश। तो हमने कहा बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है और ढाका में ही आपको बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर मिलेगा। करेंसी टका है, प्रधानमंत्री शेख हसीना है और अभी प्रेसिडेंट नए हैं, क्या नाम है? मोहम्मद शहाबुद्दीन। तो ये ध्यान में रखना। तो गाइज ये थी आज की आपकी Current Affairs की क्लास। अगर क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं।
तो यहाँ पे हम 25 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा, किस भारतीय शहर ने भारत का पहला यूनेस्को सिटी ऑफ लिटरेचर बनकर इतिहास रचा? तो आंसर होगा कोझिकोड, केरल का शहर है। फिर पूछा, अभी तिरपनवीं जीएसटी काउंसिल की बैठक में दूध केंस पर कितना जीएसटी लागू होगा? तो आंसर होगा 12%। फिर पूछ रहे हैं कि अभी टेबल टेनिस में वर्ल्ड टेबल टेनिस कंटेंडर एकल खिताब सिंगल्स का टाइटल जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? श्रीजा अकुला है। फिर पूछ रहे भारत का पहला अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन प्रोजेक्ट कहाँ पे शुरू हुआ? झारखंड में। फिर पूछ रहे अभी तिरालीसवें विश्व चिकित्सा और स्वास्थ्य खेल कहाँ पे आयोजित किए गए? फ्रांस में। फिर पूछ रहे हैं साधन का अध्यक्ष किसे चुना गया? पॉल थॉमस को। साधन मैंने आपको समझाया था, ये माइक्रो फाइनेंस और इम्पैक्ट फाइनेंस संस्थानों का एक संघ है। फिर पूछ रहे अंबुबाची मेले का आयोजन कहाँ पे किया गया? असम में। फिर पूछ रहे हैं चीन ने अभी किस देश के साथ मिलकर के तारों के सबसे दूर के विस्फोट का अध्ययन करने के लिए एक उपग्रह लॉन्च किया? तो फ्रांस आंसर होगा। फिर पूछा कूटनीति में महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस आपने मनाया 24 जून को। और आखिरी प्रश्न पूछा कि सोनी पिक्चर्स के एमडी सीईओ कौन बन गए भारत में? तो आंसर होगा गौरव बनर्जी। चलो अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो 2024 का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा गुवाहाटी में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।